नमस्कार, मा की रसोई में आपका स्वागत है। मैं मम्ता सर्मा आज बनाने जा रहे हूं वर्त का साबुत दाना वड़ा। वर्त का साबुत दाना वड़ा बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए। भीगा हुआ साबुत दाना आधा कप, उबले वे मैस किये हुए आलू तो, भुनी मौंफली दो से तीन चम्मच, कटा किस्मिस 15-20 नग, भुना जीरा एक चम्मच, पिसा आद्रक वे हरी मेच एक चम्मच या स्वादनुसार, सामक के चावल का आठा एक कप, आम चूर आधा चम्मच, सैंधा नमक, स्वादनुसार, कटा हडा धनिया, दो चम्मच, तलने के लिए घी या रिखोईंडोय, पानी आवशक्ता नुसार, सबसे पहले साबुत दाने को धो कर, तीन से चार गंटे के लिए भिगो कर रखतेंगे, और उसके बाद उसको छलनी से च्छान कर पानी को अलग कर लेंगे, और आधा गंटा रखेंगे ताकि उसका सारा पानी सूप जाए, भुनीवी मुंगफलियों का छिलका उतार कर उसको दर-दरा पीस लेंगे, भुनीवी मुंगफली छिलका उत्री बाजार में भी आसानी से मिल जाती है, अब एक कटोरे में कदू पुकस किया हुआ आलू, साबुताना, पिस्मिस, भुना जीरा, मुंगफली, अमचूर, हरा धनिया, स्वादनुसार, अद्रक हरी मिर्च का पेष्ट, स्वादनुसार, सांधा नमक डाल कर मिश्रन में मिला लेंगे, अब गैस जलाएंगे, और कढ़ाई में घी डाल कर गर गोल तयार करेंगे, अब थोड़ा-थोड़ा मिश्रन हतेली पर लेकर वड़े का आकार देंगे, आप इनको मंचाहे आकार में बना सकते हैं, अब एक प्लेट में थोड़ा चावल का साटा लेंगे, और गोल में वड़े को डिप करेंगे, और शाटे में लपेट कर गरम त पर हलके सुनहरे रंका होने तक वड़े को तल लेंगे, अब वड़े को एक प्लेट में टीशू पेपर डाल कर निकाल लेंगे, और हरे धनिय पुदिने की चट्नी के साथ गरमा-गरम परोसेंगे, हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी, नीचे कमेंस में बताएं, और यदि आपका कोई सवाल है, तो उसको भी आप पूच सकते हैं, अगर ये वीडियो पसंद आई है, तो लाइक करें, और हमारे चैनल की सदस्चता आवश्ये लें, यानि की सब्सक्राइब करें, इस वीडि को आप हमारी बैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं, तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ, धन्यवाद,